आज अपन पढ़ेंगे औचित्यपूर्णता या वैधता लेजिटिमेसी एग्जाम में दोनों ही वर्ड कोई से भी आ सकते हैं, वैधता नॉर्मली ज़्यादा आता है। तो आखिर क्या होता है, छोटा क्वेश्चन पूछ लेते हैं कई बार, केवल वैधता लिख देते हैं, दो नंबर का क्वेश्चन होता है उसके बारे में अपने को बताना होता है। कई बार पाँच नंबर का क्वेश्चन भी आ जाता है और कई बार बड़ा क्वेश्चन भी इसमें देखने को मिलता है, पर अपन छोटे और मीडियम साइज के क्वेश्चन इससे ज़्यादा आते हैं। तो क्या होती है वैधता, अपन देखते हैं। वैधता यानी लेजिटिमेट यानी लीगल जैसी चीज़, लीगल जैसी वर्ड से बना हुआ लेजिटिमेसी है, वैध है यानी जो समाज अपनी आम बोलचाल की भाषा में अपन बोलते हैं। तो इसका सामान्य मतलब ये निकाला जा सकता है जो कानूनी रूप से सही हो, है ना, जो जो लोगों द्वारा स्वीकार्य हो उसे अपन वैध कह सकते हैं। यानी लोगों द्वारा जो कोई चीज़ अगर स्वीकार कर ली जाती है या फिर जो कानूनी रूप से उसको सही मान लिया जाता है तो वो वैधता का स्तर प्राप्त करती है। तो वैधता क्या होती है, यानी जब मानव ये या फिर मनुष्य ये समझते समझने लग जाते हैं कि अमुक चीज़ परंपरा या तत्व या जो भी कार्य है ये मानव समाज के भले के लिए है या फिर मानव समाज को में के फ़ायदे या फिर उसको आगे बढ़ाने में सहायक है, तो उस चीज़ को जो शब्द है उसको वैधता प्राप्त होती है उन लोगों के स्वीकार्यता से। तो वैधता इसी सेंस में समझी जाती है। तो औचित्यपूर्णता की धारणा अत्यंत प्राचीन है, लेकिन वर्तमान समय और संदर्भ में इसे नवीन अर्थ प्राप्त कर लें। सभ्यता और संस्कृति तथा राजनीतिक विकास के साथ साथ मानवीय जीवन गैर के व्यवहार में दमनात्मक शक्ति संबंधों की भूमिका कम होती जा रही है और शक्ति के दमनात्मक तत्वों जैसे प्रभाव, सत्ता और नेतृत्व की भूमिका निरंतर बढ़ती जा रही है। यानी वैधता वर्तमान समय में ज़्यादा प्रयोग में आ रही है किस सेंस में कि पहले जो भी राजनीति विज्ञान में अपन देखें तो शासक वर्ग द्वारा अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए लोगों को मारपीट के या फिर फांसी की सज़ा दे के या जैसे भी उनको शारीरिक यातनाएँ दे के अपने अनुरूप कार्य करवाया जाता था। लेकिन वर्तमान समय में अपन देखते हैं कि शासक वर्ग ये कर नहीं पाता प्रजातंत्र में। तो दूसरा तरीका उन्होंने जो अपनाया है वो ये है कि वो इस तरीके से अपने उद्देश्यों को प्रेजेंट करते हैं, जैसे कि ये समाज में सहायक हों, ये समाज के भले के लिए हों और देश के भले के लिए हों। तो हर वर्ड में उनको ये देखेंगे कि मैंने ये जो कार्य किया है इससे देश का विकास हो रहा, देश का विकास हो रहा, देश का आगे जा रहा है। तो ये शब्द इसलिए बोले जाते हैं ताकि लोगों द्वारा ये स्वीकार कर लिए जाए कि हाँ इससे देश का विकास हो रहा है। और जब लोग स्वीकार कर लेंगे तो लोग फिर अपने आप से उस विचार उस अनुरूप कार्य करने में लग जाएंगे, यानी जो कार्य शासक वर्ग ने कहा है। तो अगर प्रधानमंत्री कहते हैं कोई कार्य की ये जो फलां जो भी नई नीति है देश को विकास में आगे ले जाएगी और फिर लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो लोग प्रधानमंत्री की नीतियों के अनुरूप कार्य करने लग जाते हैं। तो प्रधानमंत्री को कोई दमनात्मक शक्ति का प्रयोग नहीं करना पड़ता। तो आज के समय में प्रजातंत्र में जब दमनात्मक शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकते तो जनता के ऊपर वैधता जैसी चीज़ें हासिल करने के लिए इसी तत्व के द्वारा अधिकतम शासक वर्ग द्वारा कार्य करवाए जाते हैं। तो इस तरीके से वैधता वर्तमान समय में बहुत ही महत्वपूर्ण समझी जाने लग गई है। तो जैसे कहा भी गया, राजनेता अपने कार्यों को औचित्यपूर्णता के वस्त्र पहनाते हैं और ऐसा हो जाने पर ही उन्हें सत्ता की स्थिति प्राप्त होती है। दूसरे शब्दों में प्रभाव को सत्ता के रूप में स्थापित करने का कार्य औचित्यपूर्णता के आधार पर ही किया जाता है। तो ये जो कथन रहा इसके बारे में अपने समझते हैं। तो ये एक सूत्र के रूप में कार्य कर, करता है कि जो सत्ता होती है वो मानी जाती है कि शक्ति प्लस शक्ति प्लस वैधता से जुड़ के सत्ता बनती है। तो अपन देखते हैं कि सत्ता जो राजनीति शासक वर्ग के पास में अपन मानते हैं, जानते हैं कि सत्ता उनके पास होती है। तो शासक वर्ग सत्ता आज किसमें कैसे प्राप्त करता है कि केवल शक्ति से ही नहीं प्राप्त कर सकता, जो पहले शासक वर्ग था केवल शक्ति से प्राप्त करता था, अब उसमें वैधता जोड़ के ही सत्ता बनती है। यानी शक्ति होती है पद में, शासक वर्ग के जो स्थान है, प्रधानमंत्री का जो भी पद है उसमें शक्ति होती है निसंदेह, क्योंकि उनके पास कानून बनाने की, कानून को लागू करने की शक्ति उस पद में दी हुई है, तो इस वजह से वो शक्तिशाली है। लेकिन केवल शक्ति से लोगों को से कार्य नहीं करवाया जा सकता, क्योंकि अपन अपन दमनात्मक शक्ति का प्रयोग प्रधानमंत्री नहीं कर सकते, तो वो वैधता का सहयोग लेते हैं, तब जाके उनकी वो सत्ता बनी बनती है और उसको बनाए रखते हैं। तो ये वैधता यानी लोगों की स्वीकारोक्ति कि हाँ प्रधानमंत्री द्वारा जो भी कार्य किए जा रहे हैं वो सही हैं और देश के भले के लिए किए जा रहे हैं, तो ये वैधता जब जुड़ती है शक्ति के साथ तब जाके सत्ता बनती है। अब लोकतंत्र में विशेष महत्व कैसे है कि सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं की प्रभावशीलता औचित्यपूर्णता पर ही निर्भर करती है, लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्था में ये इसका ज़्यादा ही इम्पोर्टेंस है। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र जनसहमति पर आधारित शासन होता है। लोकतंत्र में भय और आतंक के आधार पर जनता से आगे प्रदान करना बहुत मुश्किल होता है, तो इस वजह से बल दमन आदि का प्रयोग बहुत कम मात्रा में होना चाहिए और अगर ये कम होता है तो सत्ता बनाए रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये सत्ता को बनाए रखने के लिए वैधता का पुट बनाए रखना होता है अपने हर कार्यों में। कम से कम जनता को ये समझाना ज़रूरी हो जाता है कि ये कार्य अपनी भलाई के लिए या फिर अपने फ़ायदे के लिए है। इवन जैसे अगर अपन यूँ देखें सड़क पे जो पुल बन रहा हो तो पुल बनाने के लिए सड़क में को खोदना पड़ता है, उसको डाइवर्ट करना पड़ता है उसमें। इस तरीके से है कि पूरे एक साल तक जितनी धीमी गति से अपने पुल बनते हैं तो एक साल तक जनता परिवहन में परेशान होती है। लेकिन वहाँ पे ये लिखा होता है कि ये अपने उज्जवल या अच्छे भविष्य के लिए किया जा रहा है, ऐसी लाइन वहाँ बोर्डों पे लिख दी जाती है। तो लोग उस बात को ही मानते हैं कि हाँ ठीक है, आज के समय में तो एक साल अपन परेशान होंगे, लेकिन आगे के वर्षों में इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, अपने इसकी सहूलियत होगी। तो लोग उसका उस कानून को मान लेते हैं, कोई वहाँ पे पुलिस को खड़ा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अपन देखते हैं कि वैधता हासिल कर लेती है वो कार्य, तो वो सत्ता के रूप में कार्य कर पाते हैं। तो इस अवधारणा का विकास कैसे हुआ? इसकी उत्पत्ति लेजिटिमस से हुई है। मध्यकाल में इसे लेजिटिमिटास कहा जाता था, यानी लॉफुल या लीगल जो से जुड़ा हुआ सब वर्ड है। तो इसका एक लंबा इतिहास है, इतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं है कि आपसे पूछा जाएगा कि क्या होता है लेजिटिमेसी वर्ड, कहाँ से आया है। तो अरस्तु ने कानून सम्मत शासन या संवैधानिक शासन के रूप में इस अवधारणा का चित्रण किया है, यानी कानून के अनुरूप ही कोई व्यक्ति शासन कर रहा है तो वो लेजिटिमेट शासन कर रहा है। तो मार्सिलियो पेदवा ने इसे इस शब्द की धर्मशास्त्रीय व्याख्या के आधार पर संवैधानिक व्याख्या प्रस्तुत की। लोक ने सहमति और समझौते की धारणा के माध्यम से इस विचार का सुदृढ़ समर्थन किया है। आप आगे जाके पढ़ेंगे, फाइनल ईयर की जो विचारक आएँगे तब जाके आपको समझ में आएँगे। तो मैक्स वेबर जो अपन पढ़ के आए हैं पावर के अंदर, इन्होंने अपने तीन प्रकार बताए थे। तो वही तीनों प्रकार औचित्यपूर्णता के तीन आधार बतलाए हैं, परंपरागत, बौद्धिक, कानूनी और करिश्माई। उन्हीं आधार पे अगर कानूनी रूप से कोई वैधता प्राप्त करता है तो कानूनी प्रकार, परंपरागत रूप से कोई वैधता प्राप्त करता है परंपरागत, और करिश्माई रूप से कोई वैधता प्राप्त करता है तो करिश्माई तत्व इसमें होता है। तो ये क्वेश्चन वैधता वाला बनता है, छोटा क्वेश्चन ही ज़्यादा पूछे जाने की संभावना बनती है। आप वैधता को दो लाइन में समझा सकते हैं और वैधता को अगर पाँच दो सौ ढाई सौ वर्ड का क्वेश्चन आता है तो भी आप इसको आसानी से कर सकते हैं।